Disturbing movie iceberg के ऊपर वीडियो कब आएगा कब आएगा ऐसे कमेंट्स मुझे आते रहे, तो चलिए disturbing movie iceberg के ऊपर ही आज का ये वीडियो है। जो नए व्यूअर्स है शायद आप लोगों को नहीं पता कि disturbing movie iceberg आखिर है क्या। रेडिट में ये पिक्चर वायरल हुआ था जहां पे इस दुनिया के सबसे ग्रूसम, सबसे स्लैशर और सबसे मतलब घिनौने टाइप के मूवीज़ को किसी ने शॉर्ट लिस्ट किया था एक एक टायर में, यानी एक एक लेवल में। लेवल के जितने नीचे आप आएंगे उतनी ही ज़्यादा खतरनाक मूवीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो आज हम लोग पहुंच चुके हैं इसके लेवल सिक्स में। सो हेलो फ्रेंड्स, मैं शिहाब अल हैद welcome करता हूं आपका Shihab Explains के एक नए वीडियो में। चलिए आज आपको disturbing movies के एक ऐसे लिस्ट की ओर लेके चलता हूं जिसको देखने के बाद आपको सात दिन तक नींद नहीं आएगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और कुछ कुछ मूवीज़ में तो रियल फुटेजेस भी है और इनमें से दो मूवीज़ तो यूट्यूब में अवेलेबल है। कौन से, जानने के लिए आप वीडियो को एकदम एंड तक देखिएगा।
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door.
Number seventh में डेथ फाइल रेड को रखा गया है, बट मैं डेथ फाइल सीरीज के सारे ही मूवीज़ को नंबर सेवेंथ में रखने वाला हूं। इसका मोटो एक ही है कि डेथ का सबसे प्योरेस्ट फॉर्म आपको दिखाना। और हाँ, इस मूवी में सारे ही इंसिडेंट्स एकदम रियल लाइफ इंसिडेंट्स है। मतलब ये एक शॉक्यूमेंट्री है, यानी एक शॉकिंग डॉक्यूमेंट्री जहाँ पे कोई आपको शूटिंग नहीं दिखाई जाएगी, आपको real life incident, real life events दिखाए जाएंगे। और इसमें क्या नहीं है, रोड एक्सीडेंट से लेके एग्जीक्यूशन से लेके कोई एबनॉर्मल बच्चा पैदा हुआ उसके फुटेजेस, मतलब इस दुनिया के सबसे गंदे से गंदे फुटेजेस अगर किसी डॉक्यूमेंट्री में ऐड किया गया है और अगर आपको ये देखना है तो आपको देखना पड़ेगा डेथ फाइल रेड। इसका एक part death file yellow YouTube में अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं। बट मेरी मानो तो ना ही देखो तो अच्छा है। You know what, इस लिस्ट के सारे ही मूवीज ना ही देखो तो अच्छा है। मेरे इस वीडियो को देख लो, तुमको आइडिया लग जाएगा कि इसमें क्या है। नंबर सिक्स की हमारी डॉक्यूमेंट्री मूवी आपको नाइनटीन सिक्सटी के अफ्रीका में लेके चलती है, जहां पे कोलोनाइजेशन खत्म हो चुकी है और अफ्रीका की खुद की गवर्नमेंट बन रही है। अब जहां पे अफ्रीकन पीपल स्लेव थे वो सब स्लेवरी से छुटकारा पा रहे हैं और खुद अपने नाम की जमीन खरीद रहे हैं, अपने बच्चों के लिए इंग्लिश केयर टेकर्स रख रहे हैं। कैसे मतलब ब्रिटिश जो रूल है वो अफ्रीका में ख़त्म होता है और वहां पे उनका गवर्नमेंट बनता है। इसी टॉपिक के ऊपर बनी है नंबर सिक्स की हमारी डॉक्यूमेंट्री अफ्रीका अडियो। अब आपको यही लग रहा है कि इसमें शॉकिंग क्या है, इसमें बॉडीली हॉरर बहुत ही कम है, बट एनिमल टॉर्चर के फुटेजेस भरे पड़े हैं और कुछ कुछ disturbing सीन्स ऐसे भी है जिसको मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। अगर आपको देखना है तो देख लीजिए, ये भी यूट्यूब में अवेलेबल है, आपको सेम नाम से मिल जाएगा।
देखो, इस iceberg के जितने नीचे हम आएंगे ना, आपको उतना रियल फुटेजेस देखने को मिलेगा और शूटिंग या फिर आर्टिफिशियल चीज़ें कम देखने को मिलेगा, जो हमारे जैसे नॉर्मल व्यूअर्स के लिए थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है। बट यार आप लोगों ने ही बोला था इसके ऊपर वीडियो बनाने की, तो मैं तो बनाऊंगा ही। Okay, number five, actually number five and number four को मैं कंबाइंड करना चाहूंगा क्योंकि दोनों का डायरेक्टर सेम ही है, जिसका नाम है सुरासाकी कियोटाका। दो हज़ार आठ की ये मूवी जंक फाइल्स में कियोटाका ने जितने भी एक्सीडेंट्स के फुटेजेस और बहुत सारे ग्रूसम किलिंग्स के सारे फोटोग्राफ्स इस डॉक्यूमेंट्री में ऐड किया है। उसके ऊपर यहाँ पे अच्छे से कमेंट्री भी दिखाई जाती है, जहाँ पे आपको समझाया जाता है कि ये डेथ क्यों हुआ, इसके पीछे क्या है। एकदम आपको लगेगा कि आप एक न्यूज़ चैनल देख रहे हैं बिना फिल्टर के, एकदम purest and purest form of death. Followed by our fifth film, इसको भी सुरासाकी कियोटाका ने ही बनाया था और ये मूवी एक आदमी के लाइफ के ऊपर बेस्ड है जिसका नाम है ओरोस्को। ओरोस्को बॉडी प्रिजर्वेशन का काम करता है, मतलब कोई भी एक्सीडेंट हो गया या कहीं पर कोई डेथ हो गया, उसके बॉडी को जो प्रिजर्व करना होता है, उस डेथ बॉडी को प्रिजर्व करना या तो वो फ्यूनरल के लिए हो सकता है या फिर पुलिस का कोई केस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। उस बॉडी को प्रिजर्व करना है ओरोस्को का काम। अब ओरोस्को कैसे अपना काम करता है, उसी चीज को फुटेज बाय फुटेज एक डॉक्यूमेंट्री की तरह सजा के नंबर फिफ्थ की हमारी मूवी आपके लिए पेश है ओरोस्को the embalmer. एक फन फैक्ट बताऊं, ओरोस्को ना इसी फिल्म के प्रोडक्शन के दौरान मर गया था। अब टॉप थ्री से पहले अगर आप लोगों को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने कहाँ जाए तो क्या आप लोग कर दोगे? तो कर दो यार please. Number three, now the things are getting crazy. इस मूवी को बनाया है डैरेन रैमेज ने, जिसका नाम ब्रेन डैमेज भी है। क्यों? क्योंकि ये इंसान किसी भी चीज से डरता नहीं है। आपको इस मूवी में हॉस्पिटल के ऑटोप्सी से लेके सेक्स चेंज ऑपरेशन से लेके पुलिस किलिंग से लेके स्ट्रीट में कोई फाइट हुआ, कोई एक्सीडेंट हुआ, उसके किलिंग से लेके सब कुछ आपको लगेगा कि आप कोई ना एकदम रेडिट का वीडियो देख रहे हो जहां पे एकदम अनसेंसर्ड आपको किलिंग दिखाया जाता है। इसके सारे फुटेजेस रॉ एंड अनसेंसर्ड है। अगर आप लोगों को ये सब चीज़ें देखने को अच्छा नहीं लगता तो इस मूवी को अवॉइड ही कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई फिल्टर नहीं। नंबर टू की हमारी डॉक्यूमेंट्री इस दुनिया की सबसे पॉपुलर ग्रूसम डॉक्यूमेंट्री है, क्योंकि यहाँ पे इस दुनिया के सारे जो अजीबो गरीब लोगों के जो सुपरस्टिशंस होते हैं, जैसे you know जैसे किसी छोटे बच्चे का बलि चढ़ा देना, ऐसी चीज इस डॉक्यूमेंट्री में ऐड किया गया है। ये आपको अफ्रीका के फुटेजेस, ब्राजील के फुटेजेस, पूरे दुनिया के सारे फुटेजेस, जो भी मतलब अजीबो गरीब चीज़ें इस दुनिया के लोग बिलीव करते हैं, इन सब को एकदम अनसेंसर्ड रॉ तरीके से फिल्म किया गया है और आपको दिखाया गया है। नंबर टू की हमारी डॉक्यूमेंट्री बहुत ही popular Mondo Cane. I guess इसके बारे में आप लोगों ने पहले भी बहुत सुना होगा। नंबर वन सेम टॉपिक में बट इस लिस्ट की सबसे खतरनाक और सबसे ग्रूसम रॉ फुटेजेस लेके अगर कोई मूवी बनाया गया है तो नंबर वन की इस मूवी को बनाया गया है। Same purest form of death. Movie के स्टार्टिंग में ही एक आदमी आता है, एक पागल सा डॉक्टर आता है और वो हमको बोलता है कि आइए हम आपको लेके चलते हैं इस पूरे दुनिया में एक सफ़र में जहाँ पे हम आपको दिखाएंगे कि किस किस तरीके से लोग मरते हैं।
Doctor Francis Gross. I work as a pathologist. And over the past twenty years, I have compiled a library of the many faces of death.
Exactly इस मूवी में ना बॉडीली गोर इतना ज़्यादा है और एनिमल क्रुएलिटी तो अगर आप लोगों को एनिमल किलिंग जैसी चीज़ें देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, देखो मेरे स्क्रीन के सामने अगर सौ बंदे भी कट के मरे हो ना मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट एक you know घोड़ा है या फिर कुत्ता है, अगर उसको अगर थोड़ा सा भी चोट लगता है या उसके ऊपर कोई टॉर्चर करता है तो मैं देख नहीं पाता हूँ। इसलिए ये मेरे लिए सबसे शॉकिंग डॉक्यूमेंट्री थी और इसीलिए इसको मैंने नंबर वन में रखा है। और ये मूवी इस लिस्ट की सबसे एंगेजिंग मूवी भी है क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को बहुत ही शॉर्ट शॉर्ट क्लिप्स दिखाए जाएंगे और इसका एक रेस्टोरेंट वाला सीन है, ठीक है, उसको आप अगर मना करूंगा फिर भी देख लोगे, तो इस मूवी को एक बार ज़रूर देखना। नंबर वन की हमारी मूवी फेसेस ऑफ डेथ। ये मूवी छियालीस कंट्रीज में बैंड है, तो सोच लो इसके अंदर क्या क्या हो सकता है। वैसे हाँ, इस लिस्ट के रिगार्डिंग अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे Instagram में फॉलो और टेक्स्ट कर सकते हैं, मैं हेल्प कर दूंगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।